तो हेलो जी, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल सैक्लिंग वीस्ट पर, इस वक्त मैं एक एडवेंजरस ली जर्नी पर हूँ, लाउल स्पिती बाई वॉक कर रहा हूँ, 6.50 km, 35 दिन में, आज हो गया, 15th डे, जगह है हुरलिंग, और पिछले अपिसोड में मैंने आपको ग्यूममी और जो वहां की मॉनिस्ट्री वो खुमाई थी, और कल मैंने करीब 26 km का डिस्टंस करके मैं यहां करके रूगा था, रात को लेट हो गय था, आते आते, रहने की ज मदद की मेरी उसके लिए, आप बहुत बड़े दिल वाले हैं, अपने मदद की है, उसके लिए शुक्री आपका, तो अकेला तो मैं डून-डून के परिशान ही हो रहा था, यह जगह पे सिर्फ जियो का नेटवर्क है, आप यह क्या रहे हैं, एटल नहीं है यह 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 अगे जाके एटल मेलेगा, पाश ताबो पहुचने का प्लान है, चलिए सर, मिलेंगे जरूर, थांक्यू सर, अच्छा सर, यह बताओ, आप लोग एक हाथ से ऐसे करते हैं, बौधिस्ट है यह क्या होता है, कभी ऐसे भी करते हैं, दोनों की एक ही मतलब है, मैंने काफी लो क्या बोलते हैं, यह है दोस्तो हुर्लिंग, ऐसा दिखेगा आपको, थोड़ा यहां पर मैं हवी ब्रीद करता हूं, क्योंकि थिन एर है, लॉक्स जर नहीं कह सकते है, थिन एर है, तो ब्रीदिंग थोड़ा हवी हो जाती है, कैसे मना जाई, नहीं मैं अभी नहीं निकल र सकता हूं के, तेबल कुर्सी चेर पे, तो नहीं मैं अच्छा करा हूं आपको, कोई नहीं करो, तैसी कटी रात, बहुत अच्छी कटी रात, कोई परिशान नहीं नहीं नहीं, काफी दिनों बाद में अच्छी से सोया, दोस्तो यह है ब्रेकफस्ट आज का, खाना खाने के एक मीटिंग एटिंगर के फिर मैं से लिए, तो यह वढ़ा है जहांपर मैं रुका हूं हूं हुट लिग इज पत्रोल पंप, अ मार्केट, सम गेस्ट वास इस अपॉपलर फोर ट्रावलर्स गोईं और कमिंग फॉम स्पिति वैली, हुरलिंग इज अस अट आवर ताउं don't you think so it sounds like something you do after drinking a lot thank you areました thank you after saying goodbye to Mohan Lal ji I started the work towards Chandigat while enjoying the views of mountains with river and winding roads greenery was also visible in few patches अबजे हैं 3.40 तो आज बैठ करके मैंने बस काम निपटाया थोड़ा सा लपटाउप पे और दो सु दुस रुपे खर्च करती है खाने पे एक लॉंच एक ब्रेकफरस्ट और दो कप चाय 210 रुपी चॉसलियस दे तिल तुड़े तो चलो चंडिगर पहुंच के मिलते हैं अधर लिटल वक आई रीच्ट चंडिगर इस अगें अस्माल ताउन तो हुरलिंग से हार्ली 500 मिटर या एक किलम्टर ही है चंडिगर विलेज बोर लगावा दिग्या और बहुत सारी फोटोग्राप्स में जो वर्षाषाली का चंडिगर देखिये ना वो यह है तेखो ब अधर बाउंडरी बिट्विन स्पिती और किनौर चंडिगर विलेज इस नौट तो बी इस नौट बीज विज विद चंडिगर सिटी विच इस अ कंपलेटली दिफरें प्लेस इन पंजाब अगरे देखा ना और आपने यह कैमरा जो केमरा इस्टा इस तरीश्ट इस लेकिन इस बोगा अच्छा निम से के के पर जबता अपने अमित्यागी राजस्तान वेरें राजस्तान जैपूर अच्छा जैपूर से हैं राइट छोटा सा पूल बना रखा एक तम हसीन सा घू आपकर ना पड़ता है इसके लिए और वहां जगह जहां से निकल क्या के जाना है मैं समझता था कि यहां साप नहीं होते हैं पर यहां भी साफ होते हैं थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा छोटे साफ पहाड़ी ज्यादा कि जारी लिए होते हैं तो स्मिति में ज्यादतर सड़क आपको ऐसी मिलती है पत्थर को चटान को काट के बनाएं गई है च्छत की तरह निकला रहता है और पतली सी सड़क लहरा करके जारी होती है बड़े बड़े पहाड़ों के तहलेटी में और इस नदी के किनारे किनारे इसका अपनी खुबसू में से गाड़ी आ गई ना तो बस तरकी जाएगा एक दोनों में से किसी एक को तो रिवर्स करना पड़ेगा या जग्या को ढूंड़नी पड़ेगी ऐसा होता है कि कुछ टूरिस्ट हैं अपनी गड़ी यहां लगाई है इन्होंने और इस पत्थर के बिचे खाना वाना ब पंजाब यह तो पंजबी लग रहे हैं अपने कियालने बरावा ओके कमेंग कमेंग ओए मैफिल जबी है मैफिल आगा नाइस लोकेशन देसा वोटर शोग ओड़ा पकलो क्याले वाई लोगो पुरा बनाली तकर नाली तकर श्रम से कुकर भी आया साथ में इतना बड़ा तकर बापना लोगो कि लिए यह फाना बना दो आपका श्री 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 अब चंद्र पारस बन डिगें तो लेड़ के रहने वाले यह तो चंदर पुझाब ने जंदा जंदर पुझाब में जंदा परता हुआ दो कह उता है यहां पीशकित है कि अमनेद्टी नॉर्टी जों पूंग यहां कि अनि-धापो्स काचिंट जातों आप हां श्मौनेुकि आप अजरे अजां कि वह दोगे बिए है किस्टी आप 검 tradist तू श्राव सब टारको यहां से कहा थोले लोगें तो उसका एक वक्राय मजा होता है, तो फैमिली के में साथ होता है, तो सब भी बढ़िया चलता है, तो सोड़ा रैर सरकल में होना चाहिए, काम दंदे तो चलते रहेगे न, अपनी डाइफ का इंजोए भी कर्मा चाहिए परफेक्ट है जी, सईक आपने, क्या बात है, ऐसा आठ मानी के लिए साथ में नहीं जाएगा, जो भाईयों के साथ टैम निकाल लिया, जो जो इंजोए का लिया, जे मजोदरों, अपने लग से मजा है, क्या बात है, जिक चल रही है, देखो, बैज बरिया नी बना रहे है, बैज बना रहे है, वैसे होता था फ्लाव ही है, सही है बाई, जेंगा जी, बढ़िया लगा मिलके आप लोगों से बाई, अच्छा लगता है, बेलको, मुझे भी अच्छा लगा, बढ़े दिन बाद मैं खुल के हसाँ, खुछ देर, चलो, पिलेंगे, बाई, पहला माइल स्टोन मिला है, हुरलिंग से चलने के बाद, लिखा है लरी, नाइन किलोमेटर, तो यही है आज क्या टार्गेट, तो छे तो पहले बच चुके हैं, अब देखता हूं मैं या पहुंच पाता हूं या नहीं, और कितना प्यारा काटा है इस पाड को बैते हुए पानी ने, देखें कितनी सुन्दर देख रहा है सब कुछ, सामने एक पुल बना है, रोड के इस तरफ से इस तरफ जाने के लिए, आज ये पास चलते हैं और देखते हैं उस पुल को, करीब साथ किलमेटर चलके मैं पहुंच गया हूं सुम्रा विलेज, और आप देखें हहरान हो जाएंगे कितने अच्छे पुल है यहां बने हुए, एक बड़ा पुल, एक छोटा पुल, छोटा पैदल के लिए था, जो शैद पहले यूज होता था और बड़ा पुल गाड पी है और उपर वो टावर भी बना हुए है, देखें, कितना अच्छा दिखता है यह गाओ, एक दम तलहाटी में बसा हुए है और रदी के दूसरे पार, Sumra village is a small village in the Hangrang valley of Himachal Pradesh. Sumra has a population of 238 people who belongs to Kinnori tribe and follow a mix of Hinduism and Buddhism. Sumra is also known for its scenic beauty and rich culture. Sumra also has a unique tradition of preserving its tribal culture and rejecting the influence of Bollywood weddings. The village passed a resolution in 2021 to ban the use of DJ music, firecrackers and lavish expenses in the weddings, instead promote their own folk songs, dance and the rituals. Sumra is an example of a village that is proud of its heritage and strives to maintain its identity in the face of modernization. यह जो जगा आप देख रहे हैं यह तीपता क्यालाती है, यह छोटा सा रूट लेके घूमने वाला मैं तीपता पहुंच जाओंगा वहां तक, बारिश नहीं रहु यार बारिश शुरू हो गई है और 6 km जाना है और श्याम के बच्चों के साथ, तो बारिश में चलना हो जाएगा मुश्किल, पारिश बड़ी कम हो गई है, सोचता हूं कि आगे चलू, चलो, चल के देखते हैं क्या होता है, यह जगे वैसे थी बड़िया पसंद आगी थी मिरको, निकल जाए भाई, और यह तो वही गाड़ी है, और यह तो वही गाड़ी है, हाँ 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 जाएगा मेरी पास हाँ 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 आए औरे, वाई बड़ा देखो बाई अ बेने बॉला था जब भर बना लोगे तो लिया अना मेरे वी रस्ते मिलोगा, है यह तैंक यू और यह घाय आ ना अब यह क्या करने आ यह ता आगा यह तैंक यू प्रा थैंक यू अप्राजी न बाई बाई तेंक्यू अलो भाई आज के टीनर का जोगाड हो गया भाई लोगों की वज़े से पंजाबी प्रा मिलके सीगे चंगा अब तो इसको हाथ में लेके चलना पड़ेगा देखता हूं कितना दूर है रूपर पहले एक ब्रेक लेते हैं लो जी यह उन्होंने बनाया अब मेरा अगला टार्गेट है लारी लारी के थोड़ा पहले कैम साइट दिखा रहा है देखता हूं अगर वहां थोड़ी मदद मिल जाती है तो कैम साइट पे जाके बात करता हूं कम से कम मुझे साड़े चार किलम्टर चलना ही पड़ेगा इस अंधेरे में यह देखे पहले लोग इस रास्ते से ही उदर जाया करते थे लेकिन आजकल टूट गया है मेंटेन भी नहीं किया गया तो कोई आता जाता नहीं लगता ऐसा है और यह जा रहा है वो लाइट जल रही मुझे लग रहा है वह तीपता के यहां के तो हाईव एक तम घटबी हो गया कच्छा रास्ता आ गया बस यह जैसी भी जारी दी इसके सिहाब से मिलको रास्ता पता चला कि मैं सही जा रहा हूं अच्छी जगे बिल रही है रोड साइड पर नचा रहा हूं कि किसी लोकालिटी में लोगों के साथ जाकर अब होगा दो किलबटर के असपास इट वस 9 पीम वन आई रीच अट लारी आई वस टारगेटिंग तो रीच तो अट रात के नो बजे हैं और यह कैम साइट थी यहां पर बंद है मैं दरवाजे पर खड़ा रहा आवाज लगई कोई आया नी तो अंदर से लॉक है लगता तो अब जो आएगा सुबह को यह करेंगे लोगी दोस्तों एक अडविंचरिस सा दिन खतम होगया रात के पौने 10.00-12 बजगे हैं लोकल लोक तो सो चुके होंगे इस वक तक सुब उठके देखते हैं क्या होता है मैं भी देख रहा था आस्मान में निला आस्मान था उसमें तारे चमक रहे थे हल्की बुंदबांदी हो रहे थी और दो तरफ उचे-उचे पहाड है और यह कोर्चिट गार्डन है जिसके साम 12-13 किलोमेटर का डिस्टेंस कवर हुआ है तो चार बजे स्टार्ट किया तो उसे साबसे यह अच्छी स्पीड पकड़ी मैंने बढ़िया हो गया टोटल खर्चा आज का 210 प्लस 80290 रुपे का है जिसमें से ब्रैड का एक पैकेट लिया था थोड़ा से 67 के ले लिये थे और डिनर तो मुझे पंजाबी भाईयों ने खिलाई दिया था तो यही है आज की कहानी अब मैं आपको कल मिरूंगा कल मैं ताबो पहुंचाऊंगा जहां तक मुझे लगता है ताबो ज्यादा नहीं है साथ 8 किलोमेटर रह गया यहां से जो पिछे माइल स्वा लगा था उसक नीचे की तरफ दिया हुआ है और जिन जिन लोगों नो मुझे सुपोर्ट किया इस जर्नी में उनके नाम में या नीचे दे रहा हूं आप भी मुझे पेपाल गूगल पे और पेटीम नंबर पे या मेल आईडी पे जाकर के सुपोर्ट कर सकते हैं आप मेरे रेगलर सब्स झाल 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 झाल